तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत ही बढ़िया होंगे। तो मैं आ चुका हूँ आप लोगों के लिए एक और नई ज़बरदस्त वीडियो लेकर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Realme की तरफ से एक brand new upcoming phone Realme nine Pro के बारे में। बताएंगे दोस्तों आप लोगों को इसी वीडियो में कैसा है ये फोन और किस तरीके की आप लोगों को स्पेसिफिकेशंस देखने को मिलती है इसी फोन में। अगर बात करें इस फोन की की स्पेक्स के बारे में तो इस फोन में आप लोगों को सिक्स थाउजेंड एम एच की एक लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलती है और इसी के साथ साथ इसी फोन में आप लोगों को स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी जी का एक दमदार प्रोसेसर भी देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हुए बात करते हैं आज इसी कमाल की फोन के बारे में और बताएंगे आप लोगों को सारी चीजें इसी फोन के बारे में वीडियो में आगे बढ़ते हुए। लेकिन दोस्तों छोटा सा एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से, अगर आप लोग हमारे चैनल पे पहली बार जल्दी से कर लीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही में नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिए ताकि जब भी मैं वीडियोस डालूं सबसे पहले आप लोगों को हमारी वीडियोस की जानकारी मिल सके। तो चलिए दोस्तों ज्यादा टाइम ना बर्बाद करते हुए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हुए सबसे पहले बात करते हैं इस फोन की डिस्प्ले के बारे में। तो इसी फोन में आप लोगों को सिक्स पॉइंट फाइव इंचीज की एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है और इसी के साथ साथ इसी फोन में फ्रंट और बैक साइड की तरफ आप लोगों को गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन भी देखने को मिल जाती है। तो काफी सही चीज है दोस्तों। और सुपर एमोलेड डिस्प्ले होने की वजह से इस फोन की जो डिस्प्ले क्वालिटी है वो काफी ज्यादा बेहतर होने वाली है। बैटरी बैकअप भी काफी अच्छी खासी देखने को मिल जाएगी दोस्तों सुपर एमोलेड डिस्प्ले होने की वजह से। और इसी के साथ साथ आप लोगों को फ्रंट साइड पे फ्रंट कैमरा के लिए डुअल पंच वाले कटआउट देखने को मिलती है। फिलहाल के लिए दोस्तों हम लोग बात करते हैं इसी फोन की कैमरा सेटअप के बारे में। तो रियर साइड में यहाँ पे आप लोगों को क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलती है जिसमें कि आप लोगों को एक सौ आठ मेगापिक्सल की प्राइमरी कैमरा सेंसर, आठ मेगापिक्सल की अल्ट्रा वाइड, पाँच मेगापिक्सल की मैक्रो एंड दोस्तों इसी कैमरा सेटअप में आप लोगों को दो मेगापिक्सल की डेप्थ कैमरा सेंसर भी देखने को मिल जाती है। बात करें फ्रंट साइड की तरफ तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग को डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिलती है जिसमें कि आप लोग को सोलह मेगापिक्सल की एक प्राइमरी कैमरा शूटर और इसी के साथ साथ दोस्तों आप लोग को दो मेगापिक्सल की सेकेंडरी कैमरा शूटर देखने को मिलती है। तो ओवरऑल अगर बात करी जाए तो दोस्तों कैमरा सेटअप काफी ज्यादा बेहतर है इसी फोन की। अच्छी खासी पिक्चर या फिर दोस्तों वीडियो क्वालिटी देखने को मिल जाएगी आप लोगों को इसी फोन से। और इन सारी चीजों के अलावा आप लोगों को सिक्स थाउजेंड एम एच की एक बड़ी बैटरी देखने को मिलती है। तो काफी सही चीज है दोस्तों, सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी और सुपर एमोलेड डिस्प्ले होने की वजह से इस फोन की जो बैटरी बैकअप है वो आप लोगों को काफी ज्यादा बेहतर देखने को मिलने वाली है। और बाकी दोस्तों कितनी वाट की चार्जर इसी फोन के साथ मिलने वाली है ये चीज अभी तक कंफर्म नहीं है। तो जब भी इस फोन को लेकर Realme की तरफ से ऑफिशियली कुछ भी कहा जाता है जरूर से आप लोगों को हमारे चैनल पे एक अपडेटेड वीडियो देखने को मिल जाएगा। बात करते हैं इस फोन की नेटवर्क एंड कनेक्टिविटी के बारे में। तो इस फोन में आप लोगों को नेटवर्क कनेक्टिविटी में फोर जी नेटवर्क का सपोर्ट देखने को मिलता है। बाकी अगर बात करें तो इस फोन में आप लोगों को wifi, mobile hotspot, Bluetooth five point two अगर देखा जाए तो ये जो वर्जन है ये आप लोगों को ब्लूटूथ का न्यू वर्जन देखने को मिलता है, तो काफी सही है दोस्तों इसी फोन के लिहाज से। और इन सारी चीजों के अलावा अगर बात करें इस फोन के अदर फीचर्स के बारे में तो इसी फोन में आप लोगों को out of the box Android eleven का सपोर्ट देखने को मिलता है, तो काफी एक अच्छी चीज है दोस्तों इसी फोन के बारे में। और अगर एक प्रीमियम चीज के बारे में बात करें तो इस फोन में आप लोगों को ऑन स्क्रीन फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलने वाली है। तो दोस्तों ये जो फोन है ये आप लोगों को टू थाउजेंड इक्कीस के सितंबर मंथ के एंड तक देखने को मिल सकती है इंडिया में। और अगर बात करें प्राइसिंग की तो ये जो फोन है आप लोग को अंडर ट्वेंटी थाउजेंड की प्राइस रेंज में देखने को मिल सकता है। कुछ भी कंफर्म नहीं है दोस्तों इस फोन की प्राइसिंग को लेकर, तो कुछ भी कहना बहुत ज्यादा मुश्किल है किस प्राइस सेगमेंट में यह फोन इंडिया में आने वाला है। लेकिन जैसे कि दोस्तों मैंने आप लोगों को वीडियो में पहले ही बताया था, अगर कुछ भी अपडेट इस फोन को लेकर निकल के आता है तो जरूर से आप लोगों को हमारे चैनल पर एक अपडेटेड वीडियो देखने को मिल जाएगा। तो अगर दोस्तों आप लोग अगर ऐसे ही अपडेटेड वीडियोस देखना चाहते हो अपकमिंग फोन्स को लेकर तो जरूर से दोस्तों चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब और साथ ही में बेल आइकन को भी ऑन कर दीजिए, ताकि दोस्तों जब भी मैं वीडियोस डालूं सबसे पहले आप लोगों को हमारी वीडियोस की जानकारी मिल सके। तो ओवरऑल अगर बात करें दोस्तों इस फोन के बारे में तो फोन काफी ज्यादा बेहतर होने वाला है। कुछ चीजें हैं दोस्तों जो रियलमी और थोड़ा बेहतर कर सकता था, जैसे कि दोस्तों लीक्स एंड रूमर्स के मुताबिक बताया गया है इस फोन में आप लोगों को सेवन थर्टी जी का प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है। वो चीज दोस्तों थोड़ा सा और बेहतर की जा सकती थी। देखते हैं दोस्तों किस तरीके के चेंजेस इस फोन में देखने को मिलती है रियलमी की तरफ से। जो भी दोस्तों इन्फॉर्मेशन इस फोन को लेकर निकल कर आएगी मैं आप लोगों को सारी की सारी चीजें अपडेट करके बता दूंगा, टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही था। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को जरूर से कर दीजिए एक लाइक और मुझे कमेंट्स करके बताइए वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। मैं मिलता हूँ आप लोगों के साथ फिर से एक और नई वीडियो लेकर, तब तक के लिए गुड बाय।